बात को डेमोक्रेसी के अगेंस्ट प्रूव करना चाहते हैं, जो लोग आज करप्शन के आरोप लगा रहे हैं, उनको याद करना चाहिए किस तरह से यूपीए की सरकार में करप्शन का, भ्रष्टाचार का, इंस्टीट्यूशंस को कमज़ोर करने का बड़ा षड्यंत्र रचा गया था, इस देश को लूटा गया था। जो इंस्टीट्यूशंस की बात करते हैं वो बताएं कि जब देश के प्रधानमंत्री विदेश का दौरा कर रहे थे, उस दौरान एक ऑर्डिनेंस को ओपन प्रेस कॉन्फ्रेंस में फाड़ने से क्या इंस्टीट्यूशंस बनते हैं? ये बहुत एकदम क्लियरली प्रूव करता है कि मिस्टर Rahul Gandhi अपने आप को सारे इंस्टीट्यूशन से ऊपर समझते हैं। जो इंस्टीट्यूशंस की बात कर रहे थे वो ये बताएं कि जब संविधान के अनुसार सरकार को चलाने का, गवर्नेंस का एक मॉडल बना हुआ है, एक व्यवस्था बनी हुई है, तब क्या एक पैरेलल पीएमओ बनाना एनएससी के नाम पे, क्या वो इंस्टीट्यूशंस को प्रोटेक्शन की बात थी? तो साथियों, मैं आपके सामने ये रखना चाहता हूं कि मिस्टर Rahul Gandhi अपने अहंकार के कारण डिस्क्वालीफाई हुए हैं। मिस्टर Rahul Gandhi ओबीसी समाज को जो अपमानित किया उन्होंने, उसको कोर्ट ने कॉग्निजेंस लेके जो फैसला किया, मिस्टर Rahul Gandhi सोचते हैं कि वो इन सब कोर्ट से, संविधान से, पार्लियामेंट से, इन सब से ऊपर है। धन्यवाद।